हरे कृष्णा। तो Aurangabad के सारे भक्तों का स्वागत है। और ये आ, हमारा ऑनलाइन जो भागवतम क्लास और सैटरडे संडे का ऑनलाइन क्लास होने वाला है, उस श्रृंखला का यह पहला क्लास है। तो आ, सारे भक्तों से अनुरोध है कि क्लास के दरमियान या क्लास उपरांत अगर आपके कोई भी प्रश्न होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और आपका जो प्रश्न होगा वो हमारे द्विजमणि गौर प्रभु जो हैं वो कॉल करेंगे हमें और वो क्वेश्चन फ़ोन पर हम उनसे पूछ लेंगे और उसके बाद फिर उस प्रश्न का उत्तर हम यहाँ पर फेसबुक पर लाइव देंगे। हम कमेंट सेक्शन पढ़ नहीं पाएंगे, इसलिए द्विजमणि गौर प्रभु जो हैं वो प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए, उसे नोट करते हुए क्लास उपरांत उस प्रश्न का उत्तर हमें प्रश्न हमसे पूछेंगे और उत्तर हम देने का प्रयास करेंगे। तो अपने प्रश्न जो हैं कमेंट सेक्शन में आप लिख कर दे दें, या अगर आप चाहें तो द्विजमणि गौर प्रभु को फ़ोन करके भी आप उनको अपने प्रश्न बता सकते हैं। अब आज हम तीसरे स्कंद के पहले अध्याय के ग्यारह ग्यारहवा और बारहवा श्लोक जो है आज उस पर चर्चा करेंगे। पहले हम थोड़ा सा कीर्तन करते हैं, उसके बाद हम चर्चा करेंगे। अगर आपको हमारी आवाज़ सुनाई दे रही है तो अच्छी बात है, अगर सुनाई ना दे तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दें कि सुनाई नहीं दे रहा है, और द्विजमणि गौर प्रभु हमें व्हाट्सएप पर कॉल कर कर हमें बता देंगे कि सुनाई नहीं दे रहा है, तो फिर हम वॉल्यूम एडजस्ट करने का प्रयास करेंगे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो पहले थोड़ा सा कीर्तन करते हैं। जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
यशोदानन्दन ब्रज जनरञ्जन जमुना तीरवनचारी यमुना तीर वनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी। गोपीजनवल्लभ गिरिवरधारी। गोपीजनवल्लभ गिरिवरधारी। यशोदानन्दन ब्रज जनरञ्जन जमुना तीर वनचारी यमुना तीर वनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले। श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे। निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर।
श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद। जय श्री हरिनाम संकीर्तन की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, अनंत कोटि वैष्णव भक्त वृंद की जय। जय निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवतसेवया। भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। हरे कृष्ण। तो आज हम Srimad Bhagavatam से पढ़ रहे हैं। यह है, क्षमा कीजिएगा, स्कंद तीसरा, अध्याय एक। अध्याय का शीर्षक है, विदुर द्वारा पूछे गए प्रश्न, श्लोक क्रमांक ग्यारह। तो यह श्लोक क्रमांक ग्यारह है। पहले हम श्लोक पढ़ेंगे, उसके बाद शब्दा शब्द जो है, शब्दाशः जो अनुवाद है वह पढ़ेंगे, उसके बाद अनुवाद श्लोक का तत्पश्चात तात्पर्य और उसके ऊपर फिर विश्लेषण करेंगे। अजात शत्रहो प्रतियच्छ दायं तितिक्षतो दुर्विषहं तवागः सहानुजो यत्र वृकोदराहिः श्वसन् रुषा यत् त्वम् अलं बिभेषि। अजातशत्रो प्रतियच्छदायं तितिक्षतो दुर्विषहं तवागः। सहानुजो यत्र वृकोदराहिः श्वसन् रुषा यत्त्वं नलं बिभेषि। अजातशत्रो प्रतियच्छदायं तितिक्षतो दुर्विषहं तवागः। सहानुजो यत्र वृकोदराहिः श्वसन् रुषा यत्त्वमलं बिभेषि। अजातशत्रो प्रतियच्छदायं तितिक्षतो दुर्विषहं तवागः। सहानुजो यत्र वृकोदराहिः श्वसन् रुषा यत्त्वमलं बिभेषि।
तो शब्दार्थ इस प्रकार से हैं। अज्ञात शत्रु अर्थात युधिष्ठिर का, जिसका कोई शत्रु शत्रु नहीं है। प्रति अच्छा लौटा दो। दायम उचित भाग तितिक्षतः सहिष्णु सहिष्णु का। दुर्विषहम असह्य तव तुम्हारा आगह अपराध सह सहित अनुजः छोटे भाइयों यत्र जिसमें वृकोदर भीम अहीह बदला लेने वाला सर्प श्वसन उच्छ्वास भरा उच्छ्वास भरा रुषा क्रोध में यत जिससे त्वम तुम अलम निश्चय ही विभेषी डरते हो। अनुवाद, विदुर ने कहा, तुम्हें चाहिए कि युधिष्ठिर को उसका न्यायोचित भाग लौटा दो, क्योंकि उसका कोई शत्रु नहीं है और वह तुम्हारे अपराधों के कारण अकथनीय कष्ट सहन करता रहा है। वह अपने छोटे भाइयों सहित प्रतीक्षारत है, जिनमें जिनमें से प्रतिशोध की भावना से पूर्ण भीम सर्प की तरह उच्छ्वास ले रहा है। तुम निश्चय ही उससे भयभीत हो। अब हम श्लोक बारह पढ़ेंगे क्योंकि ग्यारह का कोई तात्पर्य नहीं है। तो श्लोक क्रमांक बारह। पार्थांस्तु देवो भगवान मुकुंदो गृहीतवान् सक्षितिदेव देवः। आसते स्वपुर्यान् यदुदेव देवो विनिर्जिता शेष नृदेव देवः। तो श्लोक क्रमांक बारह का शब्दार्थ इस प्रकार से है। पार्थान पृथा अर्थात कुंती के पुत्रों को तू लेकिन देवः प्रभु भगवान भगवान मुकुंदः मुक्तिदाता श्री कृष्ण ने गृहीतवान ग्रहण कर लिया है, स सहित। क्षितिदेव देवः ब्राह्मण तथा देवता आसते उपस्थित है। स्वपुर्याम अपने परिवार सहित यदु देव देवः यदुवंश के राजकुल द्वारा पूजित विनिर्जित जीते हुए अशेष असीम नृदेव राजा देवः स्वामी। अनुवाद। भगवान कृष्ण ने पृथा के पुत्रों को अपना परिजन मान लिया है और संसार के सारे राजा श्री कृष्ण के साथ हैं। वे अपने घर में अपने समस्त पारिवारिक जनों, यदुकुल के राजाओं तथा राजकुमारों के साथ, जिन्होंने असंख्य शासकों को जीत लिया है, उपस्थित हैं और वे उन सबों के स्वामी हैं। तात्पर्य श्री श्रीमद अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद द्वारा। विदुर ने धृतराष्ट्र को पृथा के पुत्र पांडवों के साथ राजनीतिक संधि करने की बहुत अच्छी सलाह दी। पहली बात जो उन्होंने कही वह यह थी कि भगवान कृष्ण उनके फुफेरे भाई के रूप में उनके निकट संबंधी हैं। चूँकि कृष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं, अतएव वे समस्त ब्राह्मणों तथा देवताओं द्वारा पूज्य हैं, जो ब्रह्मांड के कार्यकलापों का नियंत्रण करते हैं। इसके साथ ही भगवान कृष्ण तथा यदुवंशी पारिवारिक जन संसार के समस्त राजाओं के विजेता हैं। क्षत्रिय गण विभिन्न राज्यों के राजाओं के से युद्ध करते थे और उन्हें हराकर उनकी सुंदर राजकुमारियों का अपहरण कर लेते थे। यह प्रणाली प्रशंसनीय थी क्योंकि क्षत्रियों तथा राजकुमारियों का विवाह विजेता क्षत्रिय की वीरता के आधार पर होता था। यदुवंश के समस्त राजकुमारों ने वीरता के बल पर इसी तरह से अन्य राजाओं की कन्याओं से विवाह किया था। इस तरह वे संसार के समस्त राजाओं के विजेता थे। विदुर अपने भाई के मन में यह बात बैठा देना चाहते थे कि पांडवों से युद्ध करना अनेक खतरों से पूर्ण है, क्योंकि उनकी सहायता श्री कृष्ण कर रहे थे, जिन्होंने अपने बाल्यकाल में ही कंस तथा जरासंध जैसे असुरों को और ब्रह्मा तथा इंद्र जैसे देवताओं को जीत लिया था। अतएव विश्व की संपूर्ण शक्ति पांडवों के साथ थी। यहाँ पर तात्पर्य समाप्त होता है।
ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। तो जितने भी भक्त फेसबुक पर लाइव हैं उनसे हम अनुरोध करते हैं कि अगर आज के प्रवचन संदर्भ में कोई आपका प्रश्न होगा तो आप कमेंट सेक्शन में उसे पूछ सकते हैं। और हमारे भक्त, एक भक्त हैं जो आपके उन प्रश्नों की सूची तैयार कर रहे हैं और प्रवचन समाप्त हो, होते ही या प्रवचन उपरांत वह उन प्रश्नों को हमें कॉल कर कर एक एक करके पूछेंगे और उन प्रश्नों का हम उत्तर देने का प्रयास करेंगे। तो कृपया नोट कीजिए कि अगर आ, कोई प्रश्न हो तो आप आ, कमेंट कर कर वो प्रश्न पूछ सकते हैं। आ, जो भी प्रश्न आज के आ, क्लास संबंधित हो या प्रवचन संबंधित हो, उन प्रश्नों को पहले हम आ, उसका उत्तर देने का प्रयास करेंगे, उन प्रश्नों को पहले हम लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ये सेटअप कर लें ताकि अगर कोई प्रश्न आ रहा है तो हमें ध्यान पड़ जाए।
हरे कृष्ण। तो बहुत दिनों के बाद आ, आ, सारे हमारे श्रोतागणों से हम मिल रहे हैं। विशेष करके आ, ये क्लास हम आ, जो Iskcon Aurangabad के शनिवार शनिवार जो क्लास होता है, शनिवार को जो क्लास होता है प्रातः, वह क्लास हम दे रहे हैं क्योंकि हमारे सरकार ने कुछ नियम हमें दिए हैं जिसका हमें पालन करना है। तो इसलिए हम सब जो हैं मंदिर में एकत्रित होकर क्लास सुन नहीं सकते हैं। तो एक संधि हमें प्राप्त हो गई कि इसे हेतु मानकर हम ऑनलाइन आप आपके लिए यहाँ पर क्लास दे सकते हैं। सारे भक्तों से अनुरोध है कि आप अपने आप को सुरक्षित रखें, अपने आप को आप तंदुरुस्त रखें और जो भी नियम हमारे सुविधा के लिए है उसका हम पालन करते रहें। इसमें हमें भी लाभ है और हमारे समाज को भी लाभ होगा। तो थोड़े से अगर हम ध्यान रखेंगे और थोड़ा सा कष्ट करेंगे तो इस कष्ट का फल जो है बहुत ही सुंदर होगा, हमारी सेहत सही रहेगी और समाज में भी हर कोई जो है वो सुखी रहेगा और सेहतमंद रहेगा, हेल्दी रहेगा। तो आज के ये दो जो श्लोक हैं उसके बारे में अब हम चर्चा करते हैं। तो प्रसंग ये है कि विदुर जी धृतराष्ट्र जी को उपदेश कर रहे हैं। धृतराष्ट्र जी ने विदुर को अपने महल में बुलाया था क्योंकि वो उनसे उनकी मंत्रणा प्राप्त करना चाहते थे। और उनके मन में थोड़ी बहुत परेशानी थी धृतराष्ट्र महाराज के। तो धृतराष्ट्र ने विदुर जी से अपने मन की बात कहने का प्रयास किया और जो उनके मन में दुख था वह व्यक्त किया। विदुर जी धृतराष्ट्र के वास्तव में हितैषी हैं, उनके भाई भी हैं और स्वभाव से विदुर जी बड़े ही आ, दूसरों के लिए विदुर जी के मन में हमेशा स्नेह रहता है, दूसरों के हित में हमेशा विदुर जी विचार करते हैं। ये विदुर जी का स्वभाव है। बचपन से ही या जन्म से ही उन्हें ऐसा स्वभाव प्राप्त था। हमेशा जो उचित है, जो सही है, उसका तुरंत उन्हें ध्यान हो जाता था। इसलिए विदुर जी को महात्मा विदुर करके संबोधित किया जाता है। और जो भी क्रिया या जो भी विचार अनुचित हो, जिससे हानि पहुंचती हो, उसे विदुर जी तुरंत परख लेते थे और स्वयं कभी भी इन विचारों का अनुग्रह नहीं करते थे। स्वयं कभी भी ऐसी कोई क्रिया नहीं करते थे जो अनुचित हो, और जहां तक हो सके दूसरों को भी यही सलाह देते थे कि वह भी अनुचित विचारों को या अनुचित क्रियाओं को ना अपनाएं। उनका अपने भ्राता युधिष्ठिर, क्षमा कीजिए, उनका विदुर जी का अपने भ्राता धृतराष्ट्र जी के लिए बहुत स्नेह भी था। बड़े भाई थे, उनका सम्मान करते थे। साथ ही साथ धृतराष्ट्र जी, उनके पास दृष्टि नहीं थी, आंख से अंधे थे, अर्थात वो देख नहीं पाते थे, लेकिन थे बड़े ही ज्ञानी। अंधे थे किंतु ज्ञान बहुत अर्जन कर लिया था और शारीरिक सौष्ठा, सौष्ठता भी थी उनमें, शारीरिक रूप से बहुत शक्तिशाली भी थे। सौष्ठव, शारीरिक जो सौष्ठव है वो उनके पास काफी थी, बल काफी था शरीर का। तो कभी भी उन्होंने ऐसा प्रतीत नहीं किया धृतराष्ट्र जी ने कि एक इंद्रियां ना होते हुए या आंख ना होते हुए वो अपने आप को पंगु मानते थे या गरीब मानते थे। तो मन से भी धृतराष्ट्र जी बड़े ही स्ट्रांग थे, बहुत ही उनका मानसिक बल बहुत ज्यादा था धृतराष्ट्र जी का। और विदुर जी अपने भाई के इन गुणों से बहुत ही प्रभावित थे, क्योंकि वो देखते थे कि ये जो उनके सद्गुण हैं वो बड़े ही सराहनीय हैं, इसलिए बहुत सम्मान करते थे अपने भाई का।
जब और विदुर जी धृतराष्ट्र इनके और एक भाई थे पांडु। तो तीनों भाई जब युवा अवस्था को प्राप्त हुए बड़े हो गए तो पांडु जी का देहांत तो हो गया। और धृतराष्ट्र जी क्योंकि अंधे थे, इसलिए उन्हें सिंहासन कभी प्राप्त नहीं हुआ। किंतु जब तक युधिष्ठिर जो ज्येष्ठ पुत्र थे कुरुओं में, कुरुवंश के ज्येष्ठ पुत्र थे, ज्येष्ठ राजकुमार थे, जब तक सिंहासन पर बैठने योग्य की उनकी उम्र नहीं हो जाती है, उनका वय नहीं हो जाता है, तब तक महाराज धृतराष्ट्र जो हैं सिंहासन के के आ, उसके उसकी निगरानी कर रहे थे वो। युधिष्ठिर महाराज के प्रतिनिधि के रूप में वो आ, राजकरण कर रहे थे, राज्य का जो भी भार है संभाल रहे थे। ज्येष्ठ भ्राता होने के कारण धृतराष्ट्र जी की हमेशा ऐसे मान्यता थी मान्यता थी कि जब उनका वय हो जाएगा, उम्र हो जाएगी उनकी कि सिंहासन उन्हें प्राप्त हो सके तो निश्चित रूप से सिंहासन उन्हें ही प्राप्त होगी हस्तिनापुर की। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और क्योंकि राज सिंहासन पर अगर कोई व्यक्ति बैठता है तो उसकी सारी इंद्रियाँ जो हैं सक्षम होनी चाहिए। और अगर राज परिवार में अन्य सदस्य हैं जो सर्व इंद्रिय संपन्न हैं, तो फिर उन्हें अवसर दिया जाएगा, ना कि उस व्यक्ति को जिसकी इंद्रियाँ कम हो। तो धृतराष्ट्र धृतराष्ट्र महाराज या धृतराष्ट्र जी ज्येष्ठ बड़े पुत्र होते हुए भी क्योंकि अंधे थे, इसलिए उन्हें सिंहासन प्राप्त नहीं हुआ, पांडु जी को प्राप्त हुआ। तो इस बात की बहुत उन्हें बहुत दुख था इस बात का धृतराष्ट्र जी को। उन्हें लगा कि उनके साथ बहुत गलत किया गया, ना नाइंसाफी की गई है। और तब तब से लेकर अंत काल तक, धृतराष्ट्र जी के अंत काल तक विदुर जी ने बहुत ही नजदीक से धृतराष्ट्र जी के स्वभाव को देखा था। इनकी वो जो आसक्ति थी सिंहासन से और सिंहासन से प्राप्त हुआ जो आ, आ, जो ख्याति है, जो प्रसिद्धि है, उसके प्रति उनकी अत्यंत आसक्ति थी। और विदुर जी ने यह भांप लिया, क्योंकि उनका स्वभाव था, विदुर जी का स्वभाव था कि बहुत जल्दी भांप लेते हैं।
और भाई के प्रति जो स्नेह है उस कारण से वो अक्सर चिंतित रहते थे। उसके बाद से जब से उन्होंने देखा कि धृतराष्ट्र जी के मन में यह ग्लानि है, और बहुत कम लोगों को यह ज्ञात था कि धृतराष्ट्र जी के मन में ऐसी ग्लानि है, क्योंकि धृतराष्ट्र जी थे बड़े ज्ञानी, ज्ञानी व्यक्ति हैं, बड़े ही बुद्धिमान व्यक्ति हैं और पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, तो वह अपनी भावनाओं को बड़े संभाल के व्यक्त किया करते थे। तो अधिकांश लोगों को पता ही नहीं था कि धृतराष्ट्र जी के मन में ऐसी ग्लानि है, ऐसा दुख है। विदुर जी बड़े ही तेज थे, उनकी बुद्धि बड़ी ही तीक्ष्ण थी और सूक्ष्म सूक्ष्म से सूक्ष्म कोई भी बात हो, कोई भी तत्व हो, कोई भी सिद्धांत हो, राजनीति से संबंधित कोई भी विचारधारणा हो, विदुर जी तुरंत उसे पकड़ लेते थे। यह कमाल की बात थी विदुर जी की, वो तुरंत उसे जान जाते जान जाते थे। तो विदुर जी को हमेशा से पता था कि धृतराष्ट्र महाराज अपने इस महत्वाकांक्षा के कारण हमेशा से पांडवों से थोड़ा बैर करते हैं, हमेशा से उन्हें, उन्हें ज्ञात था। और अपने पुत्र जो कौरव हैं उनके प्रति से थोड़ा अधिक झुकाव था धृतराष्ट्र जी के मन में। और यह जो उनका झुकाव था अपने पुत्र के प्रति, उस झुकाव को पूरी तरह से उनका ज्येष्ठ पुत्र दुर्योधन समझ गया था। और दुर्योधन के मन में बहुत ही ईर्ष्या थी पांडुपुत्र भीम के लिए, भीमसेन के लिए। और यह ईर्ष्या हमेशा दोनों के बीच बीच में किसी न किसी द्वंद्व के रूप में प्रकट हो जाता था बचपन से। यहां तक कि दुर्योधन ने बचपन में ही, जब मुश्किल से पौगंड अवस्था में थे बालक, उस समय उन्होंने भीमसेन को जहरीला एक पकवान खिलाकर उन्हें जमुना में डुबाने का प्रयास किया था। लेकिन भीमसेन वहां से बच गए और उनके जो नाना थे, परनाना वरुण देव, उन्होंने उन्हें सुरक्षित रखा और उन्हें शक्तियां भी प्रदान की। तो उसके बाद भीमसेन और शक्तिशाली हो गए। लेकिन दुर्योधन ने ऐसा प्रयास किया था और दुर्योधन के इन प्रयासों का, इन प्रयासों की जानकारी जो है वो धृतराष्ट्र जी के पास पहुँच जाती थी। लेकिन धृतराष्ट्र जी ने कभी भी दुर्योधन को ज्यादा डांटा नहीं इस संबंध में। थोड़ा बहुत उन्हें समझाने का प्रयास किया कभी कभार, लेकिन कभी डांटा नहीं, उन्हें छूट दिया था। मानो जैसे कि आ, पूरी तरह से उन्हें आ, वो सपोर्ट कर रहे हो, दुर्योधन जी को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये भी बात जो है, दुर्योधन जी का जो भीमसेन के साथ वैर था, बैर है, और दुर्योधन जी ने भीमसेन को कितनी बार तकलीफ दी है, कितनी बार उन्हें मारने की भी कोशिश की थी, उनके प्राण लेने की कोशिश की थी। और इसी वजह से भीमसेन के मन में दुर्योधन के लिए भी बहुत क्रोध था, क्योंकि वो जानते थे कि दुर्योधन कितनी गलतियाँ कर रहा है, किंतु उसे अपने अपराध का अपराध का दंड नहीं मिल रहा था। तो भीमसेन इस बात को लेकर क्रोधित थे कि एक अपराधी दंड प्राप्त नहीं कर रहा है। तो उन्हें यह बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी भीमसेन जी को। वो चाहते थे कि अपराध का दंड मिले सबको और विशेष करके दुर्योधन को भी। और जो आ, आ, राज्य का भार उठाते हैं ऐसे राजकुमारों की यह वृत्ति ठीक है, क्योंकि राजकुमार को या राजघराने के आ, जो भी अधिकारी व्यक्ति हैं उनका कर्तव्य होता है राज्य के देख रेख करने में कि वो आ, अपराध पहचाने, अपराधी को पहचाने और अपराधी को उचित दंड देने की उनमें क्षमता भी होनी चाहिए। तो दुर्योधन को दंड नहीं मिलता था, यह देखकर भीमसेन संतुष्ट नहीं थे। और जब भी अवसर मिलता तो भीमसेन अपने असंतोष को, अपने इस क्रोध को व्यक्त करते थे। तो ये भी बड़ी मानी हुई बात थी कि दुर्योधन और भीमसेन में बहुत ही बैर है। ज्यादा करके दुर्योधन की ओर से था, लेकिन लोग यही कहते थे कि दुर्योधन और भीमसेन में ऐसा बैर होता है। तो ये सारी बातें बातों से हम समझ सकते हैं कि विदुर जी ये सब कुछ जानते हैं और विदुर जी समझ रहे थे कि धृतराष्ट्र जी का क्योंकि सपोर्ट है दुर्योधन को, धृतराष्ट्र जी दुर्योधन को आ, रोकने में सफल नहीं हो रहे थे या शायद रोकना भी नहीं चाहते थे, जो भी अनिष्ट वह दुर्योधन कर रहा था। तो इस प्रकार से एक के बाद एक के बाद जैसे जैसे समय बीचा जा, बीतता जा रहा था और जैसे जैसे दुर्योधन एक योजना के बाद दूसरी योजना करते हुए पांडवों को तकलीफ दे रहा था, वैसे वैसे और पांडव जो हैं बचे जा रहे थे या पांडव जो हैं यशस्वी होते जा रहे थे, तो इन इन प्रसंगों के कारण धृतराष्ट्र जी के मन में बहुत ही कलमश जो है जम रहा था। और विदुर जी को ये बिल्कुल पसंद नहीं थी कि इतना आ, सुंदर चरित्र वाला व्यक्ति अपने मन में ऐसी दुर्भाव, इतना दुर्भाव रखे रहे। एक तो उनका स्नेह भी था धृतराष्ट्र जी के लिए, और साथ ही साथ कोई भी व्यक्ति अगर इतनी दुर्भावना अपने मन में रखता है तो उस व्यक्ति के लिए भी वह उचित नहीं है। किसी व्यक्ति को अपने मन में इतनी दुर्भावना नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि अगर हमारे मन में अगर हम किसी के प्रति दुर्भाव रखते हैं तो वो जलते हुए कोयले के समान है। ना तो उसकी आवश्यकता हमें है, और आवश्यकता न होते हुए भी हम उसे अपने पास रख रहे हैं। हमारे पास उसकी आवश्यकता है नहीं, हमें उसकी गर्मी चाहिए नहीं, तो हम उस उसको छोड़ देना उचित है, लेकिन हम छोड़ नहीं रहे हैं अपने दुर्भाव को, अपने पास रखे हुए हैं। तो अनावश्यक गर्मी, अनावश्यक चीज को अपने पास रखे हुए हैं जिसकी हमें कोई भी आवश्यकता नहीं, जरूरत नहीं। और साथ ही साथ क्योंकि जलता हुआ कोयला है तो हमें जला भी तो रहा है, उससे हमें जलन हो रही है, उससे हमें और परेशानी हो रही है, उससे हमें और पीड़ा हो रही है। तो हर सज्जन व्यक्ति को या बुद्धिमान व्यक्ति को यह प्रयास करना चाहिए कि किसी के, किसी भी प्राणी के प्रति दुर्भाव मन में ना रखे। अब ये संसार है, ये द्वंद्व का संसार है। यहाँ पर सुख दुख, ऊंच नीच, मान सपम, मान अपमान, ठंडी गर्मी, ये सब तो आते ही रहेगी। और समय का भी प्रभाव होता है। समय हमेशा हर परिस्थिति को या हर अवस्था को बदल देता है। अभी सर्दी है तो फिर गर्मी आएगी, गर्मी है तो सर्दी हो जाएगी, दिन है तो रात, रात के बाद दिन। तो समय भी तो ऐसा प्रभाव दिखाता है कि यहाँ पर हर अवस्था जो है क्षण भंगुर है, बदलते रहती है। अब बदलाव का मतलब है आज ऊंचा है तो कल नीचा होगा, तो समय के प्रभाव से भी ऐसे बदलाव होना है। और साथ ही साथ इस संस, ये संसार जो है वह द्वंद्व रंजित संसार है, द्वंद्व से बना हुआ संसार है। तो क्योंकि ये संसार द्वंद्व से भरा हुआ संसार है, तो निश्चित रूप से हमारा मन भी उससे प्रभावित होगा। तो हमारे मन में सद्विचार और दुर्विचार, दुर्विचार दोनों ही आएंगे। लेकिन मन के ऊपर होता है बुद्धि। बुद्धि का अर्थ होता है, बुद्धि तीक्ष्ण होती है। जैसे चाकू तीक्ष्ण होता है ना, उसकी धार होती है चाकू की। तो चाकू के धार से हम क्या करते हैं, जो चीज अनावश्यक है, जैसे सब्जी का कोई हिस्सा हो अनावश्यक हो, फल का कोई हिस्सा अनावश्यक हो, तो वहां पर हम उसके धार से उसे काट देते हैं और जो अनावश्यक है उसे फेंक देते हैं, जो आवश्यक है उसे स्वीकारते हैं। तो बुद्धि भी उसकी भी एक धार होती है बुद्धि की। ये जो तत्व है, हमारे अस्तित्व का बुद्धि तत्व है, वो बहुत ही तेज है, तीक्ष्ण है, धार युक्त है। तो बुद्धि इसका प्रयोग हमें करना चाहिए। उन विचारों को मन में जो विचार आते हैं, मन में कैसे विचार आते हैं? मन में सुविचार आते हैं, दुर्विचार आते हैं, सद्विचार आते हैं, गलत विचार आते हैं। कहाँ से आते हैं? ये संसार का स्वरूप है। तो ऐसे तो विचार आएंगे ही मन में, लेकिन बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए ताकि बुद्धि के तेज धार से हम इन विचारों को काट सके और काट कर जो भी दुर्विचार है उसे फेंक दे, उसे अपने चित्त से, अपने मन से, अपने हृदय से निकाल कर फेंक दे। और जो भी सद्विचार है, जो भी लाभदायी है, ऐसे विचारों को जिससे कि स्वयं को लाभ मिले, दूसरों को भी लाभ मिले, इन विचारों को हमें स्वीकारना चाहिए। यह बुद्धि का प्रयोग है। इसलिए व्यक्ति को अपने बुद्धि को बहुत सशक्त बनाना चाहिए, अपने बुद्धि को बहुत सुदृढ़ करना चाहिए, जिससे कि बुद्धि की जो धार है, उसका जो तेज है, बुद्धि का जो शार्पनेस है, वो बना रहे। और साथ ही साथ बुद्धि का अर्थ होता है ज्ञान, सही और गलत का भेदभाव। यह भी बुद्धि का ही गुण है, भेदभाव करना। भेदभाव किस चीज में करना चाहिए? लाभ और हानि में, उचित और अनुचित में। अन्यथा भेदभाव नहीं करना चाहिए। आपस में कि कौन ज्यादा प्रसिद्ध है, कौन गौण है, ऐसा भेदभाव नहीं करना चाहिए। कौन हमें प्रिय है, कौन प्रिय नहीं है, इस प्रकार का भेदभाव नहीं करना चाहिए। कैसे भेदभाव करना चाहिए कि उचित क्या है, अनुचित क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। तो भेद करना भी, भेद करना भी बुद्धि का गुण है। तो भेद सही से कर पाए, इसके लिए बुद्धि को सुदृढ़ बनाना पड़ेगा, इसके, इसके लिए बुद्धि को सक्षम करना पड़ेगा, सक्षम बनाना पड़ेगा। और जितना ज्यादा व्यक्ति ज्ञान अर्जित करे, जितना ज्यादा व्यक्ति जो है बुद्धिमान व्यक्तित्वों के साथ, बुद्धिमान लोगों के साथ मिलकर चर्चा करे, चर्चा पर जो विषय निकलते हैं, चर्चा में जो विषय निकलते हैं उसकी व्याख्या करे, व्याख्या को समझे, शास्त्रों पर प्रकाश डालने का प्रयास करे, शास्त्रों का जो सार है समझने का प्रयास करे। इन प्रयासों से और सबसे अधिक है प्रार्थना करे व्यक्ति, भगवान से प्रार्थना करे, भगवान से बहुत ही तीव्र प्रार्थना करे। तो भगवान से प्रार्थना करके सही संगति में रहकर विश्लेषण करते हुए, चर्चा करते हुए, व्याख्या करते हुए ज्ञान अर्जित करे, उससे हमारी बुद्धि जो है सक्षम हो जाती है, बुद्धि जो है स्ट्रांग होती है। ऐसे सक्षम बुद्धि प्राप्त करने की सुविधा सभी के पास प्राप्त है। बुद्धि सक्षम करने की सुविधा इस बात पर बिल्कुल निर्भर नहीं करती कि हमारा जन्म किस जाति में हुआ, किस कुल में हुआ, किस परिस्थिति में हुआ। किसी भी बाह्य कारण पर निर्भर नहीं करता है बुद्धि की सक्षमता। बुद्धि सक्षम बनने का जो मुख्य आधार है वह है हमारी अभिलाषा, हमारी इच्छा, हमारी चेष्टा, हमारा प्रयास। और जब हमारी चेष्टा, हमारा प्रयास, हमारे, हमारा कष्ट, उसे आशीर्वाद प्राप्त हो जाए गुरुजनों का, हमारे इस प्रयास को, इस कष्ट को गुरुजन जो हैं वो स्वीकारें, हमें वह शरणागति दें, हमें शरणागत के रूप में स्वीकारें और हमें मार्गदर्शन करें, तब हमारी बुद्धि जो है अत्यंत सक्षम हो जाती है। अन्य भी कुछ और गौण गुणों की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन मुख्य यह है सबसे पहले हमारा प्रयास, हमारी इच्छा होनी चाहिए, हमारी बहुत तीव्र इच्छा होनी चाहिए कि हम अपने बुद्धि को सक्षम बनाते रहें, बनाते रहें, बनाते रहें और कभी भी हम आलस्य ना करें उसकी सक्षमता को बढ़ाने में। बुद्धि की सक्षमता, सक्षमता बढ़ने की कोई उम्र नहीं होती। आजीवन व्यक्ति जो है अपने बुद्धि का वर्धन कर सकता है, बढ़ा सकता है आजीवन। इसका अर्थ होता है सामान्य भाषा में कि आजीवन एक व्यक्ति को जिज्ञासु होना चाहिए, एक व्यक्ति को शिष्य होना चाहिए, एक व्यक्ति को अब प्रश्न, प्रश्न पूछने चाहिए जिसका उत्तर उसे और ज्ञानशील कर दे। तो ऐसी जब बुद्धि व्यक्ति के पास प्राप्त होती है तो इस द्वंद्व से पीड़ित जगत में भी वो उसी प्रकार रह सकता है जिस प्रकार दलदल में रहते हुए भी कमल पंकज कहलाता है, जिस प्रकार से कीचड़ में रहते हुए भी कमल का फूल ना तो गंदा, ना तो उसके रंग में कोई गंदगी आती है, ना रूप में कोई कमी आती है और न ही उसके गंध में कोई परिवर्तन होता है।
उसी प्रकार से एक बुद्धिमान व्यक्ति इस द्वंद्व से भरे संसार में भी सही मार्ग पर ही अग्रसर रहता है। उससे गलतियाँ या तो नहीं होती हैं या तो बहुत कम होती हैं और हमेशा जो भी गलतियाँ होती हैं वो उसे सुधारने का प्रयास करता है। इसलिए शास्त्र कहते हैं कि मन को हमेशा हमने सत विचारों से ही सिंचन करना चाहिए। मन को हमेशा सदविचारों से ही रख, सदविचारों के संगति में रखना चाहिए और जो दुर्विचार हैं, जो गलत विचार हैं, उसको बुद्धि का प्रयोग करते हुए मन से दूर फेंक देना चाहिए, अपने अस्तित्व से दूर निकाल देना चाहिए। यही एक सज्जन व्यक्ति की वृत्ति होती है और ऐसा ही सज्जन व्यक्ति आगे चलकर अच्छा साधक बनता है, आगे चलकर विरक्ति को बड़े आसानी से स्वीकार कर सकता है, अनावश्यक आसक्तियों से वह बचा रहता है। तो विदुर जी देख रहे थे कि धीरे धीरे एक एक प्रसंग के घटते हुए धृतराष्ट्र जी के मन में बहुत मैल आ चुका था और अपने ज्येष्ठ भ्राता के मानसिक तंदुरुस्ती का, उनके मेंटल हेल्थ की, उनके आंतरिक जो आ, उनकी जो चेतना है उसके बारे में चिंतित होते हुए विदुर जी अक्सर विचार किया करते थे कि कैसे अपने भाई धृतराष्ट्र जी की मदद कर सके। भाई हैं इसलिए तो थोड़ा बहुत स्नेह तो है, लेकिन उससे अधिक विदुर जी ज्ञानी होने के कारण अपने ज्ञान दृष्टि से धृतराष्ट्र जी में वह काबिलियत देख रहे थे, वो योग्यता देख रहे थे कि यह व्यक्ति अगर चाहे तो बहुत ही सज्जन बन सकता है, सज्जन हो सकता है। यह व्यक्ति अगर चाहे तो सत सतमार्ग पर चल सकता है। विदुर जी देख सकते थे कि यह योग्यता धृतराष्ट्र में है, किंतु इस योग्यता पर मोह का, लालच का आवरण दिन प्रतिदिन गहरा होता जा रहा है, आवरण बढ़ता जा रहा है। इसलिए समय समय पर धृतराष्ट्र जी को विदुर जी समझाने का प्रयास करते थे, एक भाई के रूप में, शुभचिंतक के रूप में, मंत्री के रूप में और गुरुजन के रूप में भी।
विदुर कभी भी अपने आप को धृतराष्ट्र जी के गुरु नहीं मानते थे, क्योंकि वो धृतराष्ट्र जी को अपने से ज्येष्ठ समझते थे। किंतु जो गुरुजनों की परंपरा है, जो महात्माओं की परंपरा है, उस परंपरा के प्रतिनिधि के रूप में विदुर जी गुरुजनों का संदेश धृतराष्ट्र जी तक पहुंचाने का प्रयास करते थे। इस प्रकार से संदेशवाहक होते हुए वह एक रिफ्लेक्शन थे, वो एक आ, बिंब थे, प्रतिबिंब थे परंपरा के गुरु संदेश का धृतराष्ट्र के लिए। इसलिए गुरुजन के रूप में भी वो धृतराष्ट्र जी को समझाने का प्रयास करते थे और यही समझ यहाँ पर वो धृतराष्ट्र जी को देने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखिए किस प्रकार से समझाने का प्रयास कर रहे हैं। विदुर जी को यहाँ पर प्रवचन नहीं दे रहे। विदुर जी उन्हें आ, ना तो नीति शास्त्र समझा रहे हैं, ना ही उन्हें आ, वेदों से कुछ समझा रहे हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि ये सब कुछ धृतराष्ट्र जी पढ़ चुके हैं, तो उन्हें इन चीजों को सिखाने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही व्यवहारिक एक दृष्टिकोण से शास्त्र के जो उपदेश है वो समझाने का प्रयास कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं वो विदुर जी? कह रहे हैं कि देखो, तुम्हारा भी स्नेह है अपने पुत्रों के लिए, क्योंकि तुम अपने पुत्रों को आ, बहुत मानते हो, और अपने भतीजों के लिए भी तुम्हारा स्नेह है। धृतराष्ट्र जी से कह रहे हैं आ, विदुर जी कि अपने भतीजों के लिए भी स्नेह है, लेकिन पुत्र पुत्र स्नेह जो है तुम्हारा, अपने जो तुम्हारे सौ पुत्र हैं उनके प्रति जो तुम्हारा स्नेह, उससे कहीं कम है तुम्हारा स्नेह पांडवों के लिए। यह बात तो स्पष्ट है, पांडवों के लिए स्नेह है, लेकिन वो स्नेह कहीं बहुत ही कम है। तो पक्षपात तो कर ही रहे हैं धृतराष्ट्र जी। तो धृतराष्ट्र जी वरिष्ठ हैं, दोनों ही उनके ही वंशज हैं, कौरव और पांडव, लेकिन पक्षपात कर रहे हैं। किस आधार पर पक्षपात कर रहे हैं? शारीरिक संबंध, जो शरीर से संबंध है उस आधार पर कर रहे हैं। तो धृतराष्ट्र जी जो कौरव हैं, दुर्योधन आदि जो हैं, दुर्योधन और दुर्योधन के जो भाई हैं, उनको अपने पुत्र मानते हैं, अर्थात शरीर का संबंध है। और पांडवों को वो बांधव पुत्र मानते हैं, मतलब मेरे भाई के ये पुत्र हैं। तो पांडवों को वो अपना सीधा जो है संबंधी नहीं मान रहे हैं, वो पांडवों को अपने भाई के माध्यम से संबंधी मान रहे हैं। उन्हें ऐसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि शास्त्र में अनेक तरीकों से समझाया गया है कि कैसे पिता जो है, सिर्फ जन्म से कोई व्यक्ति पिता नहीं होता, वो तो एक पिता है कि जो बीज देता है, बीज प्रदाता होता है, वो तो पिता है। लेकिन जो हमारा पालन करता है, जो रक्षण करता है, उसे भी पिता माना गया है। देवता भी पिता स्वरूप होते हैं, राजा भी पिता स्वरूप होता है, गुरु भी पिता स्वरूप होते हैं। तो ऐसी अलग-अलग व्याख्याएं हैं पिता की। तो धृतराष्ट्र जी को पिता की जो अन्य व्याख्याएं हैं उसे भी अपनाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने किया नहीं। उन्होंने उन सारी व्याख्याओं को काट दिया, उन्होंने सारी व्याख्याओं को दुर्लक्षित किया, उन्होंने सारी व्याख्याओं को छोड़ दिया, सिर्फ एक ही व्याख्या रखी कि मेरे शरीर से संबंधित जो हैं वो मेरे पुत्र हैं, बाकी जो हैं वो दूर के संबंधी हैं। तो यही बात विदुर जी उनको समझा रहे हैं कि देखिए, जिस प्रकार से आप शारीरिक संबंध रख रहे हो, वैसे ही आपको यह अपेक्षा करना चाहिए या आपको उसी आधार पर यह विचार करना चाहिए कि कृष्ण भी वैसे ही कर रहे हैं, और अगर कृष्ण वैसे कर रहे हैं तो उसमें कोई गलती नहीं है। आप भी राजघराने से हो, भगवान कृष्ण भी राजघराने से। राजा होते हुए या राजघराने से होते हुए, वरिष्ठ होते हुए आप अपने पुत्रों को जो राजकुमार हैं उनसे ज्यादा स्नेह करते हो, पांडु के पुत्र जो राजकुमार हैं उनसे कम स्नेह करते हो। अब हम देखते हैं कि इनके साथ ये जो पांडव और कौरव हैं, इनके साथ कृष्ण का संबंध कैसा है। पांडव जो हैं वो कृष्ण की बुआ के पुत्र हैं, कौरव जो हैं वो उनके दूर के संबंधी हैं। पांडव जो हैं उनके बुआ के पुत्र हैं, उनकी जो सगी बुआ है, पांडव उनके फुफेरे भाई हो गए। तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी समझा रहे हैं, देखिए कितनी अच्छी तरह से विदुर जी समझाने का प्रयास कर रहे हैं। उनको शास्त्र ज्ञान नहीं दे रहे हैं, क्योंकि शास्त्र ज्ञान अगर देंगे तो धृतराष्ट्र जी जो कहेंगे हाँ ये हमें मालूम है। अब उन्हें व्यवहारिक ज्ञान दे रहे हैं जिसमें वो कम पड़ रहे हैं, व्यवहारिक ज्ञान। तो ये न केन प्रकारेण, जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है ना, किसी न किसी तरह से प्रयास करता है कि अज्ञानी व्यक्ति तक संदेशा पहुंच जाए, जिसके मन पर, जिसके चेतना पर आवरण चढ़ गया है अज्ञान का, विमोह का, उस तक जो सही संदेश है वो पहुँच जाए। तो विदुर जी कितने सुंदर तरीके से संदेश पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं। हर व्यक्ति को, हर अधिकारी व्यक्ति को ये ध्यान में रखना चाहिए, इससे प्रेरणा लेनी चाहिए कि कैसे संदेश पहुँचे यह महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि आपकी बात कोई मान रहा है कि नहीं मान रहा है। अगर हम यह अधिकारी होने के नाते अगर अपने वर्चस्व को स्थापित करने का प्रयास करेंगे तो वर्चस्व को स्थापित करने के प्रयास में संदेश पहुंचकर भी उतना लाभदायी नहीं होगा, क्योंकि लोगों तक पहुँचा है कि आपने उनके ऊपर दबाव डाला। तो हर अधिकारी व्यक्ति को यह समझना चाहिए कि उसे अधिकार एक प्रतिनिधि होने के कारण प्राप्त हुआ है, चाहे वो सरकारी नौकर हो, सरकारी कर्मचारी हो, चाहे वो देश का प्रधानमंत्री क्यों ना हो या देश का शासक नायक क्यों ना हो, राज्य का नायक क्यों ना हो या परिवार का नायक क्यों ना हो, समाज का नायक क्यों ना हो, उसे जानना चाहिए कि उसे वो पदवी जो है एक प्रतिनिधि के रूप में दिया गया। आज उसके पास है, कल किसी और के पास वो पदवी होगी। वो पदवी उसकी नहीं है, वो पदवी उसे प्रदान की गई है क्योंकि देखा गया समाज में कि वो उसके योग्य है ताकि उस पद पर आकर वो उस पद का गौरव रख सके उसका। और कोई भी अधिकारी व्यक्ति का जो पद होता है उसका गौरव ये होता है कि वह ठीक से शासन करे, ना कि अपना अधिकार जताए। शासन का मतलब होता है जहाँ पर शिष्ट, जहाँ पर एक डिसिप्लिन आ जाए ताकि लोग अनावश्यक चीजों से बचे रहें, उसे कहते हैं शासन। शासन का अर्थ होता है कि सामान्य जनता को शासन के माध्यम से उनके बुद्धि को, उनके बुद्धि का जो प्रयोग हो रहा है ना, उनकी जो बुद्धि है, सामान्य बुद्धि है, उस प्रयोग में उनको मदद हो ताकि वो सही और गलत का भेद कर सके। इसे कहते हैं शासन। तो जो शासकीय व्यक्ति होते हैं, जो अधिकारी व्यक्ति होते हैं, उन्हें जानना चाहिए कि जिस पद पर वो हैं उस पद का गौरव इसी बात में है कि वह शासन करें, ना कि अपना अधिकार जताएँ। जब व्यक्ति अपना अधिकार जताता है तो उससे बहुत लोगों को परेशानी होती है। वहीं पर लोग जो हैं दुखी हो जाते हैं, और जब लोग दुखी होते हैं तो अधिकारी को भी दुखी करते हैं। तो शासन ये प्रेम के, जिसका हृदय प्रेम से भरा हुआ है, वो सबसे अच्छा प्रशासक होता है। साथ ही साथ प्रशासन करने का, उसे शासन करने का उसमें योग्यता भी होनी चाहिए। दोनों ही बात जरूरी है। योग्यता होनी चाहिए, कैसे शासन किया जा सकता है, और हृदय में प्रेम होना चाहिए।
तो तभी एक राजा जो होता है उसे कहा जाता है कि वो सारी प्रजा का पिता होता है, क्योंकि उसके हृदय में सबके लिए प्रेम होता है। तो ये बात याद रखिएगा कि जब भी कोई अधिकार आपको मिलता है तो याद रखिए वो अधिकार आपको जो पूर्व अधिकारी लोग हैं या जो सबसे प्रथम अधिकारी व्यक्ति हैं भगवान, श्री भगवान के प्रतिनिधि, प्रतिनिधि के रूप में जो हमारे महाजन पूर्व के हैं, जो इसके पूर्व के अधिकारी हैं, उनके प्रतिनिधि, प्रतिनिधि के रूप में और जनता की सेवा में, प्रजा की सेवा करने के आ, आ, करने का जो कार्य है उसके लिए हम अधिकारी बने हैं या हमें अधिकारी बनने का संधि प्राप्त हुआ है। इसलिए अधिकारी बनकर हमें शासन करना चाहिए, न कि अधिकार जताना है, न कि अपना वर्चस्व स्थापित करना है। उससे किसी को लाभ नहीं होता। तो विदुर जी जानते हैं कि धृतराष्ट्र जी ज्ञानी हैं। उन्हें अगर कोई ज्ञान की बात कहेंगे, शास्त्र की बात कहेंगे, तो वो भी और चार पांच शास्त्र का ही उपदेश जो है स्वयं भी बता देंगे कि हाँ शास्त्र में ऐसा कहा गया है, और उतना कहकर उससे ज्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन व्यवहार में अगर दिखा दिए, व्यवहारिक दृष्टिकोण से वही संदेश, शास्त्र का जो मर्म है वो धृतराष्ट्र जी तक पहुंचा दिए कि देखिए व्यवहार में आप कम पड़ रहे हो, व्यवहारिक समझ आपकी कमजोर है। तो वहां पर अवसर है कि धृतराष्ट्र जी का मन जो है, जो मन आंखें बंद हो चुकी थी, मन की आंखें बंद हो गई हैं, वो खुल जाएं। और इसलिए व्यवहारिक दृष्टिकोण से यहां पर समझाने का प्रयास कर रहे हैं महात्मा विदुर धृतराष्ट्र जी को कि आप अपने पुत्र में और बंधु पुत्र जो हैं, बांधव पुत्र जो हैं, पांडु पुत्र जो हैं, भेद कर रहे हो, एक के साथ ज्यादा स्नेह कर रहे हो, दूसरे के साथ कम स्नेह कर रहे हो, तो उसी प्रकार से आपको यही अपेक्षा रखनी चाहिए कृष्ण भी वैसा व्यवहार करेंगे। कृष्ण के लिए दोनों ही उनके संबंधी हैं, कौरव और पांडव, लेकिन कौरव जो हैं उनके डायरेक्ट, उनके साक्षात संबंधी हैं, क्योंकि उनकी स्वयं की जो बुआ है कुंती जी, कुंती जी के पुत्र जो हैं पांडव, क्षमा कीजिएगा हमने कौरव कहा था, पांडव की बात कर रहे हैं। पांडव जो पांडव हैं वो उनके डायरेक्ट, भगवान कृष्ण के डायरेक्ट संबंधी हैं पांडव। पांडव कुंती महारानी के पुत्र हैं, और इसलिए जैसे धृतराष्ट्र सोच रहे हैं वैसे ही धृतराष्ट्र को विचार करना चाहिए कि कृष्ण भी वैसे ही करेंगे।
अब कृष्ण वैसा करते नहीं है, ये तो ज्ञानी व्यक्ति जानता है। लेकिन धृतराष्ट्र जैसा व्यक्ति जिसकी बुद्धि व्यवहारिक लोभ से आवृत हो चुकी है, वो तो तुरंत इस बात को समझ जाएँगे। तो धृतराष्ट्र जी को समझाने के लिए विदुर जी समझा रहे हैं कि कृष्ण क्योंकि पांडवों के साथ उनका निजी संबंध है, कौरवों के साथ दूर का संबंध है, तो धृतराष्ट्र आप ये मानकर चलिएगा कि स्नेह पांडवों के लिए ज्यादा होगा और कौरवों के लिए कम होगा। वास्तव में कृष्ण का स्नेह दोनों के लिए सही है, समान है। कृष्ण किसी के साथ भेदभाव नहीं करते, कभी भी नहीं करते। समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेष्योस्ति न प्रियः। भगवान भगवत गीता में स्पष्ट करते हैं कि हर जीव मेरा अंश है ना, इसलिए समोहम सर्वभूतेषु, सबके साथ मैं समान व्यवहार करता हूं, समान सा, समानता के साथ, एक ही तरह से, एक ही प्रकार का सबके साथ उतना ही प्रेम करता हूं। किसी के साथ ज्यादा किसी के साथ कम प्रेम नहीं है मेरा, सबके साथ समान प्रेम है। और ये प्रेम कितना है? बहुत ही ज्यादा प्रेम है। तो सभी को बहुत ही ज्यादा प्रेम करता हूं। भगवान सभी जीवों के साथ बहुत प्रेम करते हैं। लेकिन व्यवहार की बात आ रही है, यहां पर श्री भगवान कौन है? राजकुमार हैं, वृष्णि वंश से हैं, यदु वंश से हैं। इसी यदु वंश वृष्णि वंश से संबंध है कुंती जी का। कुंती जी बहन है वसुदेव जी की, क्योंकि वो भी यदुकुल से हैं, वृष्णि कुल, कुल से हैं, और वसुदेव जी भी वृष्णि कुल से, यदुकुल से हैं, तो उनकी बहन है। इस नाते कृष्ण जो हैं वो फुफेरे भाई हो गए पांडवों के। कौरवों के साथ कैसा संबंध है? क्योंकि कुंती जी कौरव परिवार की बहू हैं, उस माध्यम से कौरवों के साथ भी उनका संबंध है, क्योंकि उनकी बुआ ब्याही गई हैं उस कुल में, इसलिए उस कुल के सभी लोगों के साथ उनका संबंध है, लेकिन पांडवों के साथ उनका सीधा संबंध है। तो युधिष्ठिर जी समझा रहे हैं, देखिए एक तरफ आप ज्यादा स्नेह कर रहे हो कौरवों के साथ, और आप ये बात समझ लीजिए कि अगर कृष्ण कृष्ण भी वैसा ही व्यवहार करें तो उनका अधिक स्नेह पांडवों के लिए होगा। अब देख लीजिए अंतर क्या है। आप हो शक्तिशाली, आप हो बुद्धिमान, किंतु आप अंधे हो। साथ ही साथ आप एक साधारण मानव हो। कृष्ण जो हैं पूर्ण ज्ञानी हैं, पूर्ण शक्तिशाली हैं और स्वयं भगवान हैं। तो अब कम से कम व्यवहार के दृष्टिकोण से इतना तो समझ जाइए कि श्री कृष्ण का आपके पुत्रों के साथ घनिष्ठ संबंध बना रहे।
कृष्ण चाहते हैं कि आपके साथ संबंध बना रहे, तभी तो शांति दूत बनकर आए थे वो। कृष्ण ने कभी भेदभाव नहीं किया पांडवों या कौरवों के साथ, लेकिन कौरव भेदभाव कर रहे हैं कृष्ण के साथ। कौरव कृष्ण को पांडवों के पक्षी मान रहे हैं, तो कौरवों की ओर से ये भेद हो रहा है, दुर्योधन की ओर से ये भेद हो रहा है, क्योंकि दुर्योधन भीम से ईर्ष्या करता है, इसलिए उसे यह भी लगता है कि कृष्ण जो है वो भीम का पक्ष लेंगे। तो कौरव चाहते हुए भी भगवान के साथ पूर्ण संबंध नहीं बना पा रहे हैं, नहीं बना सक रहे हैं। इसमें कौरवों की कमी है और इस कमी को बढ़ावा दे रहा है आपकी वृत्ति, क्योंकि आपको भी लगता है कि कृष्ण जो है वो पांडवों का पक्ष ले सकते हैं, क्योंकि वह उनके फुफेरे भाई हैं। एक तरफ ये विदुर जी समझाने का प्रयास कर रहे हैं धृतराष्ट्र जी को कि एक तरफ आपका मन जानता है कि कृष्ण उतना ही प्रेम करते हैं जितना कि कौरवों के साथ प्रेम, जितना कि पांडवों के साथ प्रेम है उनका, उतना ही कौरवों के साथ प्रेम है, ये बात आप जानते हो। लेकिन क्योंकि आपका स्नेह कौरवों से अधिक है, इसलिए वहाँ पर भी आप चाहते हो कि कृष्ण कौरवों के साथ अधिक स्नेह करें, वो संभव नहीं है। अब कौरवों के साथ आप क्योंकि स्नेह ज्यादा कर रहे हो, पांडवों को वहाँ पर कमी हो रही है, तो पांडवों को भी बराबर का स्नेह मिलना चाहिए, तो निश्चित रूप से कृष्ण स्नेह उनको देंगे। एक व्यक्ति जो है उसको थोड़ी बहुत सुविधा प्राप्त है, तो दूसरे व्यक्ति को भी उतनी ही सुविधा प्राप्त होनी चाहिए ना। तो बिल्कुल व्यवहारिक दृष्टिकोण से यह समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो व्यवहार से, व्यवहारिक दृष्टिकोण से बड़े ही प्रैक्टिकल शब्दों में वो कह रहे हैं कि भाई जरा देखो, भाई साहब, बड़े भैया, जरा समझने का प्रयास करो आप कि कृष्ण ये जगत गुरु हैं और यही जगत गुरु जो हैं अर्जुन का साथ दे रहे हैं, भीम का साथ दे रहे हैं। लेकिन हो क्या रहा है, जब कृष्ण प्रेम का संदेश लेकर आ रहे हैं तो अपने ही अज्ञान के कारण, अपने लोभ के कारण धृतराष्ट्र, दुर्योधन कृष्ण को गंभीरता से ले नहीं पा रहे हैं, कृष्ण को जो है सही सम्मान दे नहीं पा रहे हैं, कृष्ण की के संदेश को स्वीकार नहीं पा रहे हैं, प्रेम का संदेश को नहीं स्वीकार रहे हैं, क्योंकि उनका आ, उनका निजी लोभ है इसमें कि सिर्फ सिंहासन हमें मिलना चाहिए, पांडवों को नहीं। और जहां तक दुर्योधन की बात थी, वो तो चाहते थे कि पांडव जो हैं बिल्कुल ही आ, जो है दुखी अवस्था में रहें, पीड़ित हो जाए पांडव। दुर्योधन के मन में इतना द्वेष था पांडवों के लिए। अब आ जाते हैं हम कुछ आध्यात्मिक शिक्षाओं पर, सीख पर। यह अज्ञान कहाँ से आता है, कैसे यह अज्ञान है? बड़ा स्पष्ट है। धृतराष्ट्र जी का अज्ञान, जैसे उनका उनके नाम नाम ही सूचित कर रहा है, धृत राष्ट्र, जो अपने शरीर अपने जन्म से बहुत आसक्त हो जाए वो है धृतराष्ट्र। जिसको अपने जन्म सिद्ध जो उसके अधिकार होते हैं कि मेरा परिवार आ, आ, मुझे जो कुछ आ, मेरे जन्म के अधिकार, जन्म के कारण मुझे अधिकार मिलने चाहिए, उससे जो आसक्त हो जाता है वह है धृतराष्ट्र। तो धृतराष्ट्र और पांडु, पांडु का अर्थ होता है निर्मल, श्वेत, तो मतलब जो साफ है, जो निर्मल है। तो ये एक नाम होगा, ये तो बाद में जो है बुद्धिजनों ने इनके नामों से ऐसे कुछ समझ निकाली है। तो धृतराष्ट्र जी बहुत आसक्त हैं अपनी पदवी से, बहुत आसक्त हैं अपनी प्रतिष्ठा से, अपनी ख्याति से, किसी और को नहीं देना चाहते, लेकिन हैं अंधे। तो जब व्यक्ति अंधा हो जाता है, अंधा होता है अर्थात अंधा व्यक्ति समझ नहीं पाता है कि दिन है कि रात है, समझ नहीं पाता है कि आ, सीधा है कि मुड़ रहा है, दिखाई नहीं दे रहा ना। तो दिखाई नहीं न देने के कारण ठीक से पूरी तरह से भेद नहीं कर पाता, अर्थात बुद्धि उसकी कमजोर है। अर्थात अगर मन में बहुत सारी वासनाएं होंगी तो ऐसा व्यक्ति कमजोर बुद्धि के कारण अपने वासनाओं के अधीन आ जाएगा, अपने कमियों के अधीन आ जाएगा। तो पहले से अंधे होने के कारण ये एक वीकनेस है, यह एक कमजोरी है। अब दूसरी बात, अगर शरीर से बहुत आसक्ति है और ऊपर से व्यक्ति अंधा हो, तो अंधे के अंधा होने के कारण कमी पहले से है कि भेद ठीक से कर नहीं पा रहा है, गलती करेगा भी तो उसे लगेगा कि सही है क्योंकि उसे भेद करना आता नहीं, सही करेगा तो उसे ठीक पता नहीं रहता है कि सही करने से गलत नहीं कर रहा है, उसे लगता है कि सही कर रहा हूं मतलब बहुत अच्छा कर रहा हूं, तो जरूरत से ज़्यादा अपनी प्रशंसा स्वीकारने का प्रयास करता, अपने आप को बहुत ही वो अनावश्यक गर्व उसमें आ जाता है, अहंकार जिसे कहते हैं, अहंकार आ जाता है उसके मन में। तो वो हो गया अंधा व्यक्ति। ऊपर से शारीरिक आसक्ति, शरीर से प्रेम। तो जैसे जैसे शरीर, और शरीर कैसा है, आज शरीर जो है सुदृढ़ है, कल शरीर बीमार पड़ सकता है, तो शरीर तो हमें दुख देते रहेगा। तो जैसे जैसे शरीर उन अवस्थाओं में से जाता है जहां पर दुख मिलता है, ऊपर से अज्ञान है, तो व्यक्ति का जीवन और परेशानियों से भर जाता है। यह है धृतराष्ट्र। उम्र बढ़ते जा रही है, बच्चे बड़े हो गए हैं, सिंहासन मिलना नहीं है, बच्चे बड़े हो गए हैं, मतलब समझदार हो गए हैं, तो अब निश्चित रूप से आ, उनकी बात जो है आ, उसकी मान्यता कम हो गई है उनके बातों की। तो ये बात स्वीकारना उनके लिए बहुत कठिन हो रहा है। शरीर का ये जो बदलाव है, क्योंकि शरीर से बहुत आसक्ति कि मैं शरीर हूं, शरीर ही मेरा मेरी मेरा अस्तित्व है, यही अवस्था सही अवस्था है, आत्मा आत्मा कुछ होता नहीं, आत्मा हमने देखा नहीं तो इसकी कोई पहचान जानता नहीं। इन विचारों के कारण जो मोहित व्यक्ति होता है वो शरीर से आसक्त होता है। शरीर अर्थात इंद्रियों से आसक्त होता है, तो उसे अच्छा सुनना, देखना, खाना पीना, इसके बारे में चर्चा करते रहता है। वो इंद्रियों से आसक्त है, इंद्रिय तृप, इंद्रिय तृप्ति में लगा रहता है वो व्यक्ति। ऐसा व्यक्ति अगर अंधा हो तो उसकी परेशानी दुगनी हो जाती है, उसकी समस्या और अधिक बढ़ जाती है। अब ऐसा व्यक्ति जो अंधा है, शरीर से आसक्त है, और उसे एक ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जो उसका पुत्र है, और पुत्र होने के कारण उसका स्नेह उसके प्रति ज्यादा है, तो अब शरीर से भी आसक्ति है और साधारणतः जो संबंधों की आसक्ति है वो भी बढ़ जाती है। तो अपने आप से आसक्ति है कि ये शरीर और मेरा शरीर मुझे सुख देगा। संबंध जो संबंधी हैं उनसे आसक्ति, पुत्र मेरा है, पुत्र भी ऐसा काम करेगा जिससे कि मुझे ही लाभ मिलेगा, मुझे सुख मिले, तो वो भी आसक्ति। ऊपर से अंधा। अब देखिए, अंधा है, भेद नहीं कर पा रहे हैं, अंधेपन के कारण शरीर से आसक्ति है तो इंद्र तृप्ति में मन जा रहा है। संबंधी अर्थात संगति तो देखिए, पुत्र स्नेह का, और पुत्र भी कैसा, दुर्योधन जैसा, जो व्यक्ति द्वेष करता, तो जब इस व्यक्ति के साथ संगत होगी, ऐसे व्यक्ति के साथ स्नेह होगा, तो उसका द्वेष धीरे धीरे हम पर भी तो असर करेगा। जैसे कि धृतराष्ट्र जी के ऊपर भी उसका असर हुआ। एक तो उनके मन में लोभ, लालच, ख्याति के प्रति आसक्ति, ऊपर से यह द्वेष भी आ गया। अब ये जो लालच लोभ है, उसको एक समय पर व्यक्ति शायद बहुत कहीं से उसका भाग्य जो है जग जाए तो उससे निकल सकता है। द्वेष से तो भाग्य भी हमारा जो है थक जाता है। जब मन में द्वेष आता है ना, तो भाग्य भी हमारा थक जाता है। वो भी भाग्य भी हमारा सोचता है कि क्या इसके जीवन में हम जो है कुछ लाभ लेकर आए, क्योंकि इसके मन में द्वेष ही रहने वाला है। लाभ होते हुए भी, सुखी होते हुए भी ये द्वेष ही रहेगा, मतलब सुख का भी भोग नहीं कर पाएगा ये, क्योंकि इसके मन में द्वेष है। तो द्वेष एक ऐसा दुर्गुण है जो हमें कभी भी सुखी नहीं रहने देता, कभी भी नहीं। अब लोभ है, लोभ भाग्य से उसकी पूर्ति हो जाए, एक समय के लिए लोभ कम हो जाता है, व्यक्ति थोड़ा सा शांत हो सकता है, लोभ या लालच हो, लेकिन द्वेष कम नहीं होता ना। कितना भी मिल जाए व्यक्ति के मन में द्वेष होता ही है। तो द्वेष जो है ये बहुत भयंकर है, इसलिए हमें उससे बच कर रहना चाहिए। ईर्ष्या या द्वेष। तो दुर्योधन जी जो है वो बड़े द्वेषी हैं, द्वेष जो है भरा हुआ है, विशेष करके भीमसेन के लिए। और क्योंकि भीमसेन से द्वेष है तो युधिष्ठिर के लिए, अर्जुन के लिए भी उनके मन में द्वेष है। अब इसकी वजह से धृतराष्ट्र जी के मन में भी द्वेष आ जाता है। अब आध्यात्मिक दृष्टिकोण से एक आध्यात्मिक सीख यह है कि जब द्वेष के साथ किसी की संगति हो जाती है ना, जब हम द्वेष को अपने मन में स्थान देते हैं, तो उसके कारण हम दूसरों का बुरा चाहने लगते हैं। देखिए, लोभ में व्यक्ति शायद दूसरे का बुरा ना चाहे, वो अपना लाभ चाहे, लेकिन द्वेष में हम दूसरों का बुरा, निश्चित बुरा चाहते हैं। मतलब शुरुआत से अंत तक हम दूसरों का बुरा चाहते हैं। अब जिसका हम बुरा चाहते हैं, अगर वह व्यक्ति भगवान को प्रिय हो, जैसे अर्जुन जी भगवान को प्रिय हैं, भीम जी भगवान को प्रिय है, अगर वो भगवान को प्रिय है व्यक्ति, अब यही द्वेष हमें भगवान को जो व्यक्ति प्रिय है उसके बारे में हम बुरा सोचने लगते हैं। क्योंकि भगवान को व्यक्ति प्रिय है, जब उस व्यक्ति के बारे में हम बुरा सोचते हैं तो हमारे उस व्यक्ति के लिए जो बुरा विचार है वो भगवान को भी स्पर्श करता है। और इसलिए जब भगवान को वह द्वेष स्पर्श करता है तो भगवान की जो शक्ति होती है वो शक्ति एक प्रतिक्रिया व्यक्त करती है। वो प्रतिक्रिया को कहते हैं अपराध। हमें अपराध लग जाता है। भगवान की शक्ति जो है हमें अपराधी दंडित करती है, घोषित करती है। हमें अपराध लगता है। साधारण जीव का भी बुरा चाहेंगे तो वह अपराध लगता है। जीव हिंसा कहते हैं उसे। नहीं करना चाहिए व्यक्ति ने जीव हिंसा। और अगर वह जीव भगवान का बहुत ही विनम्र भक्त हो, मतलब पूरी तरह से गरीब भक्त है, पूरी तरह से भगवान पर निर्भर भक्त है। जैसे एक बिल्ली होती है ना, जो अपने बच्चे को मुंह में उठाकर प्रेम से उसे एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाती है, जब आप उस बच्चे को नुकसान पहुंचाते तो यही बिल्ली जो खूंखार शेरनी बन जाती है। उसी प्रकार से जो भगवान का एक गरीब भक्त होता है, क्योंकि उसने भगवान की पूरी शरणागति शरणागति ले ली है, उस भक्त को भगवान जब भगवान के छत्र छाया में वो भक्त जो है सुरक्षित है, तो उसे अगर कोई द्वेष करता है तो ये जो सुरक्षा कवच है ना, जो ये शक्ति है, जो सुरक्षा कवच है, वो एक प्रतिक्रिया देती है। उसकी एक प्रतिक्रिया होती है, उसका एक रिस्पॉन्स होता है। वो रिस्पॉन्स होता है अपराध। अपराध, अपराध का अर्थ होता है जो भी थोड़ी बहुत हमारे पास सुविधा होती है या योग्यता होती है कि हम संसार के बंधन से बाहर निकल सकें, कृष्ण प्रेम को जानते हुए, भगवत प्रेम को समझते हुए, वो जो एक संधि होती है ना, वह संधि जो है वो हमसे छूट जाती है अपराध के कारण। इसलिए उसे अपराध कहते हैं। मतलब हाथ से वो संधि निकल जाए। अब वही संधि कितने जन्मों के बाद आएगी पता नहीं। ये बहुत ही भयानक परिस्थिति होती है किसी के भी जीवन में कि ऐसे गरीब भक्त के, ऐसे विनम्र भक्त के प्रति द्वेष करने से बड़ा दुख हो, प्राप्त होगा हमें, बहुत परेशानी प्राप्त होगी। दूर दूर तक हमें हमारी तृष्णा बुझाने के लिए हमें कोई भी पानी का बूंद प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि बहुत बड़ा अपराध हो जाता है। तो धृतराष्ट्र जी को समझाना चाहते हैं यहां पर विदुर जी कि आप में जो ये जो चेतना है ना, आप में जो योग्यता है, ये काबिलियत है, आपके पास ये जो संधि है, कृष्ण के शरणागत होने का वह संधि दुर्योधन दुर्योधन के संगति के वजह से निकल ना जाए, छिन ना जाए, चली ना जाए। और यही संदेश हमें भी समझना चाहिए कि मन में किसी भी प्रकार का दुर्विचार नहीं होना चाहिए, विशेष करके द्वेष कभी भी नहीं आना चाहिए, किसी जीव के लिए नहीं होना चाहिए और विशेषतः किसी भी भक्त के लिए हमारे मन में नहीं होना चाहिए। और किसी प्रकार से अगर हमारे मन में दुर्विचार आ जाएं, किसी प्रकार से हमारी बुद्धि कमजोर पड़ जाए, किसी प्रकार से शारीरिक अवस आसक्ति या इंद्र तृप्ति के मोह के कारण हम जो हैं राह भटक जाएं, तो हमें शास्त्रों का और गुरुजनों का आश्रय कभी त्यागना नहीं चाहिए। शास्त्र के प्रति विनम्र रहना चाहिए, गुरुजनों के प्रति विनम्र रहना चाहिए, सत्संग के लिए लालायित रहना चाहिए, क्योंकि जब तक यह अभिलाषा रहेगी हमें, तब तक सुबह का भूला शाम को घर वापस लौटकर आ सकता है, क्योंकि सत्संग के प्रति अभी भी हमारी जो है आसक्ति है, क्योंकि गुरुजनों के प्रति, शास्त्र के प्रति अभी भी विनम्र स्वभाव है, उसे श्रवण करने का, उसका आश्रय लेने की इच्छा अभी भी है। तो अगर किसी कारण से, अपनी कमजोरियों के कारण, अपनी ही खामियों के कारण, अपनी ही कमियों के कारण हमें दुर्विचार आ जाते हैं, हमसे गलतियां हो जाती हैं, तो सत्संग, गुरुजन और शास्त्र के प्रति, शास्त्र के प्रति आ, जो हमारा लगाव है और उनके साथ जो हमारा संबंध है वो बने रहना चाहिए, वो कभी टूटना नहीं चाहिए। और यह जो एक दुर्गुण है द्वेष, बाकी जो गलतियां हैं उसके लिए अगर सत्संग, गुरुजन और शास्त्रों के साथ संबंध है तो धीरे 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 व्यक्ति जो है प्रयास करेगा, मेहनत करेगा, कष्ट करेगा, साधना करेगा, तो व्यक्ति जो है अपनी बुद्धि को सक्षम बना लेगा। सक्षम बुद्धि जहां पर हो गई वहां पर मन सद्विचारों में ही स्थित रहेगा, तो वह उसका सॉल्यूशन हो गया। इस प्रकार से व्यक्ति जो है अपने आप को सुधार सकता है। द्वेष क्या करता है, इस संबंध को शास्त्रों के प्रति जो विनम्रता है, गुरुजनों के प्रति जो विनम्रता है, भगवान नाम के प्रति जो श्रद्धा है, भगवान में जो श्रद्धा है और जो सत्संग है उसके प्रति जो लगाव है उसे काटने का प्रयास करता है, उसे तोड़ने का प्रयास करता है द्वेष, और अक्सर द्वेष इसमें सफल भी हो जाता है। उसके बाद क्या पता कितने ही जन्मों के बाद फिर यह अवसर प्राप्त हो कि जहां पर इन चीजों के साथ पुनः एक ठोस संबंध स्थापित हो जाए। इसलिए मन से द्वेष को हमेशा के लिए निकाल देना चाहिए। आज हम मानव हैं, आज हम इन बातों को समझ रहे हैं, इसलिए जैसे आज है ना कि हमसे कहा गया है कि हाथ धोना चाहिए कम से कम 20 सेकंड, ताकि हाथ में अगर किस कोई भी कीटाणु आ जाए, जिससे कि बीमारी, आज जो बीमारी फैल रही है वो फैलेगी, तो धुल कर नाली में बह जाए। उसी प्रकार से हमें अपने मन को हमेशा धोना चाहिए, ताकि द्वेष का अगर कोई कीटाणु मन के ऊपर आ भी रहा है तो धुलकर वो नाली में बह जाए, वो हमारे मन से चिपके नहीं, हमारे हृदय में उसका वास ना हो। और अगर कभी भी द्वेष की भावना प्रभावी हो होए हमसे, तो उस समय एकांत हो जाना चाहिए, उस समय तुरंत सतर्क होना चाहिए, उस समय अपने आप को आइसोलेशन में रख देना चाहिए, अपने आप को दूरी बरत लेनी चाहिए दूसरे लोगों से, ताकि हमारा द्वेष जो हम पर प्रभावित हो रहा है उन्हें प्रभावित ना करे, उससे वो बीमार ना हो। और साथ ही साथ हमें एकांत में रहते हुए मन को स्थिर करने का प्रयास करना चाहिए। और मन को कैसे स्थिर कर सकते हैं? जितना भी अभी तक सीखा है, समझा है, जाना है, उस पर ध्यान करना चाहिए। जहां जहां से हम सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, जान सकते हैं, वहां पर उसे पढ़ने का प्रयास करना चाहिए। वहां ऐसे गुरुजनों से हमें संपर्क करके उनसे उपदेश प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। अपने आप को सुरक्षित रखने का प्रयास करना चाहिए, ताकि ये द्वेष जो प्रभावी हो रहा हमारे मन पर, उसका प्रभाव कम हो जाए। दौड़ कर जाकर हमें आश्रय लेना चाहिए, दुनिया से हमें दूर जाना चाहिए, अपनी इंद्रियों को हमें खींच लेना चाहिए, अपने इंद्रियों को भीतर ले लेना चाहिए। दुनिया से हमें पूर-, पूर्ण रूप से, आ, जो है, आ, उससे, आ, आ, दुनिया को दुर्लक्षित करना चाहिए हमने, क्योंकि हमें पता है हमारे मन में द्वेष आ रहा है, तो अभी कहीं और हमारा ध्यान नहीं जा सकता। पूरा ध्यान केंद्रित करना चाहिए हमें अपने द्वेष पर जो, जो हम पर प्रभावी हो रहा है, और दौड़ कर जाना चाहिए शास्त्रों के उन उपदेशों को पुनः पढ़ने के लिए जिनको हम जानते हैं हमारी मदद करेंगे। गुरुजनों के पास जाना चाहिए साक्षात, या फिर उनके उपदेशों का, उनके वाणी का स्मरण करना चाहिए जो हमने पहले सुना है और हम जानते हैं कि उससे हमें लाभ होगा, उससे हम बच जाएंगे। और, अ, ध्यान करना चाहिए, एकाग्र होना चाहिए, ताकि हमारी शक्तियां दूसरे चीजों में ना लगे। चाहे उसके लिए हमें पांच मिनट, पांच सेकंड, एक दिन पूरा लग जाए, प्रयास करना चाहिए। और ऐसे प्रयास करने से जो भी हमें पुनः स्फूर्ति प्राप्त होती है, प्रेरणा प्राप्त होती है, उससे हमें गंगा स्नान करना चाहिए, ताकि अगर तनिक भी द्वेष के कीटाणु हमारे मन को लग चुके हैं तो वो धुल जाएं। यही सुंदर बात जो है यहाँ पर हमें समझाने का प्रयास कर रहे हैं श्रील प्रभुपाद जी। सुंदर तात्पर्य में तात्पर्य में सुंदर रूप से विश्लेषण कर रहे हैं इन्हीं विषयों पर। हम उनके बड़े आभारी हैं और श्री भगवान के आभारी हैं कि हमें इतना सुंदर उन्होंने उपदेश प्रदान किया है। व्यास देव जी ने प्रदान किया है श्रीमद् भागवत के रूप में, और विदुर जी ने प्रदान किया है अपने उपदेशों के रूप में। इन महा महाजनों के हम हमेशा से ऋणी हैं और इस भावना में अपने हमें जो आशीर्वाद प्राप्त है उसके लिए कृतज्ञ होते हुए, कृतज्ञता की भावना में हमें भगवान का नाम स्मरण नित्य करते रहना चाहिए। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। यहाँ पर हम समाप्त करेंगे। अब हम अपना व्हाट्सएप मैसेज देख रहे हैं कि कहीं किसी का कोई प्रश्न है तो हम प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर आ, कोई प्रश्न तो दिखाई नहीं दे रहा है, तो हम तीन बार फिर से महामंत्र कहेंगे। तब तक अगर कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट सेक्शन में उसे लिख सकते हैं। आ, हमारे एक भक्त हैं द्विजमणि गौर प्रभु, वो सारे कमेंट्स पढ़ रहे हैं और जहाँ पर भी उन्हें कोई प्रश्न दिखेगा वो हमें व्हाट्सएप करेंगे, उस प्रश्न को हम पढ़ेंगे और उत्तर देने का प्रयास करेंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
एक बार फिर हम देख रहे हैं कोई प्रश्न है? नहीं, कोई प्रश्न नहीं है। आ, तो यहाँ पर हम समामिश वॉशिंगटन यूएसए में हैं। यहाँ पर समय हो रहा है रात के ग्यारह बजकर बारह मिनट, अर्थात भारत में समय हो रहा है दस बजकर बयालीस मिनट सवेरे का, सुबह का। तो अब हम आपसे विदा लेंगे। आप सबका आशीर्वाद हम पर बना रहे। पुनः सबसे यही आग्रह करते हैं, भारत में हमारे सरकार ने जो भी हमारे सुविधा के लिए नियम दिए हैं, अगले दस दिन का या उसके आगे भी उन नियमों का हम मनःपूर्वक मन से आ, उसका पालन करें और अपने आप को सुरक्षित रखें, दूसरों को भी सुरक्षित रहने दें, हमारी वजह से किसी को भी दुख ना हो इसका ध्यान रखें। जहाँ तक हो सके घर में रहें और घर में रहकर नाम जप करें, नाम स्मरण करें, कृष्ण कथा का वाचन करें, भजन करें, कीर्तन करें, साफ सफाई बनाए रखें, हाथ को हमेशा जितना हो सके धोते रहें। इस प्रकार से मन को, शरीर को, समाज को, आसपास आसपास जो हमारा क्षेत्र है उसे साफ रखें, सुंदर रखें। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय। कल आपसे हम फिर से इसी समय प्रातः दस बजे श्रीमद् भागवत क्लास के लिए मिलेंगे, जहां पर तेरहवें श्लोक पर चर्चा होगी। और आज शाम को साढ़े छः बजे भगवत गीता क्लास में हम पुनः आपके साथ जुड़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार कुछ मैसेजेस आ रहे हैं, एक बार देख लें, कोई प्रश्न आया है तो। आ, एक प्रश्न है कि जब भी हम महाभारत के प्रसंग में कोई भी कथा सुनते हैं तो महाभारत सीरियल के जितने भी किरदार हैं वो याद आ जाते हैं। तो अच्छा प्रश्न है। देखिए क्या होता है ना कि नकली नोट जब आप देखते हो ना, मतलब जो कभी कभी खेल उल में नोट होता है, पैसा होता है, जो बच्चे खेलते हैं वो नकली होता है। जब उसे देखते हैं तो असली नोट की याद आनी चाहिए, ना कि असली नोट देखकर नकली नोट की याद आनी चाहिए। तो जितने भी सीरियल बने हुए हैं वो व्यासदेव जी द्वारा लिखित महाभारत पर आधारित हैं, इसलिए महाभारत की हमें याद आनी चाहिए, ना कि जो महाभारत पर आधारित किरदार हैं उनकी याद आनी चाहिए। तो जो असली है उसे हमें ध्यान में रखना चाहिए, जो सिर्फ किरदार निभा रहे हैं उसे ध्यान में न भी रखें तो कोई नुकसान नहीं है। और एक प्रश्न है कि अगर किसी के दिल में हमारे लिए गुस्सा हो तो हम उसे कैसे पहचानें? अगर कोई हमारे बारे में बुरा सोच रहा है तो वह वह हम कैसे पहचानें? देखिए, जो पांडव थे ना, वो ये प्रयास नहीं कर रहे थे कि कौरवों के मन में उनके लिए कितना द्वेष है। वो तो सिर्फ यह प्रयास कर रहे थे कि कैसे अपने सत विचारों से या सत्कर्मों से समाज को लाभ मिले और नित्य भगवान का स्मरण हो। उनके पास समय ही नहीं था पांडवों के पास कि वो कौरवों के जो षड्यंत्र हैं उस पर ज़्यादा ध्यान दें। वो तो जब युद्ध की बात आई तो उस समय युद्ध करना था, तो उस समय वो सारी रणनीति अपना रहे थे। पांडवों का अधिकांश समय जो है भगवान की सेवा करने में या अपने राज्य का जो भी भार है, जो राजकरण है, वो सही तरह से हो, उस पर उनका ध्यान था। इसलिए एक रेगिस्तान को भी उन्होंने एक सुंदर नगरी में परिवर्तित कर, खंडहर जो था उसे सुंदर नगरी में परिवर्तित कर दिया। तो ये पांडवों के क्षमता थी और हमें पांडवों के पद चिन्हों में चलना चाहिए। दूसरों के मन में अगर द्वेष है और दूसरों के मन में हमारे लिए अगर गुस्सा है, होना नहीं चाहिए। हमें ऐसा कोई कर्म नहीं करना चाहिए जिससे कि ऐसा हो। ठीक है, मान लेते हैं कि कभी-कभी कुछ लोगों के मन में हमारे लिए ऐसी बात आ ही जाती है, तो आ, हमें प्रयास ये करना चाहिए कि हमारा ज़्यादा समय दूसरों की सेवा करने में लगे। जितना हम दूसरों की सेवा करने में समय लगाएंगे तो हमें आ, समय नहीं मिल पाएगा किसी के दुर्गुणों को देखने के लिए।
एक बार एक व्यक्ति भीख मांगने जा रहे थे, भिक्षा, भिक्षुक थे तो भिक्षा मांग रहे थे। तो एक जगह जब वह गए तो वहाँ पर उनको गाली मिली। एक कोई व्यक्ति रहता था, उसने बहुत जमकर उन्हें गाली दी, गल बहुत ही अपशब्द कह दिए उनको। तो किसी अन्य व्यक्ति ने उन भिक्षुक से कहा कि देखिए, आपको ऐसे जगह पर नहीं जाना चाहिए जहाँ पर आपको गाली मिलती है। तो भिक्षुक ने कहा, देखो, मेरा काम है भिक्षा मांगना, और जब मैं भिक्षा माँगता हूँ तो ये भेद नहीं करता हूँ कि मुझे मिलता क्या है, और जो मुझे कुछ देता है उसका काम है दानी बनना। तो भले ही सामने वाले ने मुझे गाली दी, लेकिन उसने कुछ दिया तो देने का जो उसका कर्म है उसने वो तो निभाया। तो एक दिन शायद यही उसकी वृत्ति जो है कुछ देने की, उससे कुछ अच्छा चीज दूसरों को दिलवा दे। तो ये नीति शास्त्रों में ऐसे उपदेश मिलते हैं या ऐसे कथाएँ आती हैं जिससे उपदेश प्राप्त होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि हमें अपने कर्मों पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, अपने कर्तव्यों पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। जितना हम अपने कर्तव्यों पर ज़्यादा ध्यान देंगे उतना ही हमें भी लाभ मिलेगा और हमारे द्वारा दूसरे लोगों को भी प्रेरणा मिलेगी। और हमारे पास इतने कर्तव्य हैं निभाने के लिए कि अगर देखा जाए तो 24 घंटे कम पड़ जाएँगे। तो अनुरोध यही है कि ये जो प्रश्न पूछा गया था इसके उत्तर में कि उन चीज़ों पर हम ध्यान दें जिसके ऊपर हमारा नियंत्रण है, जिसके बारे में हम कुछ कर सकते हैं, उन चीज़ों पर हमें ध्यान नहीं देना चाहिए जिस पर नियंत्रण नहीं है। हाँ, अगर आप अधिकारी व्यक्ति हो, जैसे आप माता हो, पिता हो, आपके संरक्षण में आपके बालक हैं, या आप नौजवान हो, आपके संरक्षण में आपके वृद्ध माता पिता हैं, तो उनका उनका जो है देखरेख करना आपकी जिम्मेदारी है। उस समय आप आ, उन पर ध्यान रख सकते हो क्योंकि ये आपका कर्तव्य है। अन्य किसी के ऊपर ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका कर्तव्य है कि दूसरों के प्रति, दूसरों पर आपको ध्यान देना है, तो कर्तव्य रूप पर ध्यान दीजिए, अन्यथा दूसरों पर ध्यान देने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उससे समय व्यर्थ जाता है और शायद दूसरों के कुछ गुण दिख जाएँ जिससे कि हमें परेशानी हो जाए। तो आ, अगर हमें दूसरों पर ध्यान देना है तो फिर हमें आ, हमारी उतनी योग्यता बनानी पड़ेगी ताकि हम वैसे अधिकारी बन सकें। अगर वैसी योग्यता हम नहीं रखते हैं तो फिर आ, हमें आ, उस प्रकार का अधिकार नहीं जताना चाहिए। हमें अपने ही खाली कर्मों पर ध्यान रखना चाहिए। हरे कृष्ण।
तो <laughs> एक भक्त ने कहा है, पूछा है कि अभी आ, जो बीमारी फैल रही है, कोरोना वायरस की बीमारी फैल रही है, तो उस अवस्था में भक्तों की संगति कैसे किया जाए? आ, अपने फ़ोन का जो जो आ, जो आपका मोबाइल सेट है, हैंडसेट जो है या कोई अन्य फ़ोन है, उसे हमेशा साफ रखें और उसके ऊपर एक दूसरे को कॉल करके आप संगति कर सकते हो। या जैसे आज हम कर रहे हैं, फेसबुक लाइव पर संगति हो रही है। और एक तरीका है, एक साधक को अपने जीवन में कभी ना कभी थोड़ा सा मौन व्रत भी धारण करना चाहिए और एकांत भजन और एकांत ध्यान भी करना चाहिए, वो भी बड़ा योग्य है। तो वो भी एक माध्यम है संगति करने का। एक संगति होता है बाहर के जगत में, जहां पर हमें शरीरधारी भक्त मिलते हैं, और इससे एक संगति होती है अपने मन में, जहां पर मन के दर्पण पर जितने सारी छवियां हैं महात्माओं की, आ, महान भक्तों की, उनके साथ हम संगति करें। तो जब हम एकांत भजन करते हैं तो अपने मन के दर्पण पर ये जो छवियां हैं, ये जो इम्प्रेशंस हैं, ये इतने सारे महात्माओं के इम्प्रेशंस हैं, जैसे श्रीला प्रभुपाद जी हैं, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर महाराज हैं, हमारे महाराष्ट्र में तुकाराम जी महाराज हैं, ज्ञानेश्वर जी महाराज हैं, कितने सारे संत महात्मा हैं, संत जनाबाई हैं, आ, आ, फिर हमारे लिए आ, जीव गोस्वामी हैं, सनातन गोस्वामी हैं, शास्त्र इतने हैं। ये सारे आ, इन, इनके आ, जीवनी, इनका जो चरित्र है, आ, इनकी कथाएं, ये सब हमारे मन में है। तो कुछ दिनों के लिए इस प्रकार से भी एकांत में हम आ, भक्तों की संगति कर सकते हैं। यह संगति जो है मन के दर्पण पर हमें करना चाहिए, या मन के दर्पण में हमें करना चाहिए, या फिर फोन पर कीजिए, फोन पर बातचीत कीजिए। याद रखिए कि आपके हाथ जो है साफ रहने चाहिए और जो फोन आपने पकड़ा हुआ है वो भी साफ रहना चाहिए। इतने थोड़ी सी सावधानी अगर हम रखेंगे तो निश्चित रूप से इस अवस्था में भी हमें सत्संग का लाभ प्राप्त होगा। याद रख, याद करें हम कि प्रहलाद महाराज जी हिरण्यकशिपु के राज्य में अकेले एकमात्र भक्त थे, फिर भी उन्होंने सत्संग तो किया ही, भगवान विष्णु का स्मरण करते थे अपने हृदय में। तो हमारे लिए वो बहुत बड़ी प्रेरणा है प्रहलाद महाराज कि एकांत में कैसे सत्संग किया जाए।
हम तो बड़े भाग्यशाली हैं कि फ़ोन पर तो ऐसा सत्संग किया जा सकता है। हरे कृष्णा। पुनः सारे भक्तों से अनुरोध है कि सारी सावधानी जो है वो रखिए और जो भी सरकार ने नियम दिए हैं कृपया करके उन नियमों का पालन कीजिए। हमारी सरकार जो है इन नियमों द्वारा हमारी ही भलाई चाहती है, तो हम साथ दें, एक दूसरे का साथ दें, सरकार का साथ दें। और भगवान का नाम स्मरण तो हमेशा हम कर सकते हैं, नाम स्मरण करते रहें। हरे कृष्ण। तो यहाँ पर जो है प्रश्न समाप्त हुए और हमें प्रश्न यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं, तो यहाँ पर हम रुकते हैं। पुनः आपसे शाम में मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।